नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूँ अमीश देवगन और आप देख रहे हैं देश का सबसे लोकप्रिय प्राइम टाइम कार्यक्रम आर पार। क्या एक पार्टी का अध्यक्ष चूहा, कुत्ता जैसे शब्दों का इस्तेमाल कर सकता है? और क्या करने के बाद वो अपने सियासी विरोधियों पर वार करे तो इसे उचित कहा जाएगा? और पार्टी भी कोई सामान्य नहीं, देश की ग्रैंड ओल्ड पार्टी Congress के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन kharge ने BJP और आरएसएस पर निशाना साधते हुए कहा है कि आजादी की लड़ाई में तो आपके गुट से कुत्ते तक ने जान नहीं दी थी। इतना ही नहीं, चीन पर निशाना साधते हुए kharge ने यह भी कहा कि BJP देश के बाहर शेर की तरह बात करती है, लेकिन देश के भीतर चूहे की तरह काम कर रही है। सवाल है कि सियासत को सर्कस क्यों बनाया जा रहा है? राजनीतिक वार प्रतिवार में कुत्ते, चूहे और शेर की क्या आवश्यकता है? आखिर एक के बाद एक विवादित बयानों की झड़ी क्यों लग गई है? पहले rahul gandhi ने कहा हमारी सेना मार खा रही है, owaisi और महबूबा मुफ्ती भी इसी भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं। और अब kharge से लेकर Congress के ही ajay rai तक बदजुबानी की सारी सीमाएं लांघ चुके हैं। सवाल है कि क्या मुद्दे कम पड़ गए हैं जो ऐसी भाषा का इस्तेमाल करना पड़ रहा है? smriti irani को भी अपशब्द कहे गए। आज इसी पर होगी देश की सबसे बड़ी बहस। आखिर ये चूहा छाप सियासत क्यों हो रही है और क्यों इटालियन Congress कह रही है भारतीय जनता पार्टी? आज का आर पार इसी पर।
विवादित बयान नंबर एक।
हमने अपनी जान दी, हमारे पार्टी के नेताओं ने जान दिया, तुम क्या किए? आपके घर में कोई देश के लिए कुत्ता तो मरा है, क्या कोई तो कुर्बानी दी है?
विवादित बयान नंबर दो।
बाहर तो शेर के जैसा बात करते हैं, लेकिन उनका जो चलना है वो सिर्फ आप देखेंगे तो चूहे के जैसा है।
और फिर संसद में हुई जोरदार भिड़ंत।
जिस प्रकार से kharge जी ने अभद्र भाषा का प्रयोग किया, मैं उसकी घोर निंदा करता हूं और उनसे मांग, माफ, माफी की मांग करता हूं। उन्होंने माफी मांगनी चाहिए भारतीय जनता पार्टी से, माफी मांगनी चाहिए सदन से।
जो मैं मेरी बातें कही वो politically outside the house, not in the house, यहां पर डिस्कस करने की आवश्यकता नहीं। आजादी के वक्त फ्रीडम मूवमेंट में उन लोगों को कोई रोल नहीं था, कोई रोल नहीं था।
ये देश, ये माफ, ये माफी मांगने वाले लोग, ये माफी मांगने वाले।
हालाँकि कुत्ते वाला बयान तो kharge 2017 में भी दे चुके हैं, जिस पर खुद pm modi ने सदन में पलटवार करते हुए क्या कहा था वो भी सुन लीजिए।
मान्य उस समय हम थे या नहीं थे, हमारे कुत्ते भी थे या नहीं थे, औरों के कुत्ते हो सकते हैं। हम कुत्तों वाली परंपरा से पले बड़े नहीं हैं।
लेकिन मुद्दा सिर्फ kharge जी का नहीं है। rahul gandhi ने कहा कि हमारी सेना मार खा रही है और congress के ajay rai ने तो सियासी मर्यादा की धज्जियाँ उड़ा दी।
smriti irani केवल आती हैं, latke jhatke देकर चली जाती हैं। वो निश्चित तौर से गांधी परिवार की सीट है और रहेगी।
सवाल है कि क्या सियासत में मुद्दे कम पड़ गए हैं जो अब विवादित बयानों के दम पर वार किया जा रहा है। आज इसी पर होगी सबसे बड़ी राजनीतिक बहस, चूहा छाप सियासत।
और अब वक्त है आर पार के सुप्रसिद्ध विश्लेषण का, सियासत के बेशरम रंग का विश्लेषण सुनिए। बयान नंबर एक, मल्लिकार्जुन kharge, BJP देश के बाहर शेर की तरह बात करती है लेकिन भीतर चूहे की तरह काम करती है। बयान नंबर दो, आजादी की लड़ाई में आपके गुट यानी भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस से कुत्ते तक की जान नहीं गई है। आप खुद सोचिए, चूहा, शेर, कुत्ता, पूरी सफारी लगा दी है। बयान नंबर तीन, smriti irani अमेठी में आती हैं और लटके, कोट अनकोट ये शब्द, latke jhatke देकर चली जाती हैं। ये ajay rai हैं। बयान नंबर तीन, और कहते हैं कि ये जो सीट है अमेठी, ये गांधी परिवार की थी, है और रहेगी। जनता सीट देती है और छीनती है। वो जनता ने सीट smriti irani को दी है, उसकी खीज हो सकती है, उसका गुस्सा हो सकता है, लेकिन उसमें ये अपशब्द नहीं हो सकते। और ये पहला मौका नहीं है कि smriti irani के लिए इस तरह के शब्द कहे गए हैं। मुद्दे पर हाथ खाली, इसलिए सियासत में गाली पर गाली, क्योंकि ये रावण से शुरू हुई कहानी अब कुत्ते तक पहुँच गई है, चूहे और शेर तक पहुँच गई है। मेरे साथ बात करने के लिए आज कौन-कौन जुड़ा है? शुभ्रास्त्रा है मेरे साथ, जानी मानी लेखिका। मेरे साथ इस चर्चा में राधिका खेड़ा है, प्रवक्ता है congress पार्टी की। मेरे साथ राजकुमार भाटी हैं, समाजवादी पार्टी के नेता हैं, विधायक का चुनाव भी लड़ चुके हैं। मेरे साथ इस पूरी चर्चा में डॉक्टर sudhanshu trivedi हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है भारतीय जनता पार्टी के और प्रवक्ता हैं। मैं शुरुआत करता हूं आपसे राधिका खेड़ा जी, ये कुत्तों वाली सियासत की बात क्यों आ गई? ये सियासत में कुत्ता छाप, चूहा छाप आप क्यों लेके आना चाहती हैं? इससे क्या माइलेज मिलती है?
अमीश जी, आपको मेरी आवाज मिल रही है?
जी।
जी, आपने कहा सियासत के बेशर्म रंग, आपके शो में अभी हम पैकेज में देख रहे थे और सियासत के बेशर्म रंगों में अलग अलग बयान आए थे। मुझे लगता है उसके अंदर कई सारे ऐसे बयान हैं जो आप लोगों ने मिस कर दिए। मैं पढ़ के सुना देती हूँ सियासत के बेशर्म रंग। पचास करोड़ की गर्लफ्रेंड, प्रधानमंत्री पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह बाथरूम में रेनकोट पहन के नहाते हैं। कांग्रेस की विधवा किसके लिए बोला था? जर्सी काउ किसके लिए बोला था? और जर्सी काउ के बेटे याद है ना आपको, बछड़े, और क्या क्या शब्द बोले थे। और पार्लियामेंट में स्नूप नखा जैसी हंसी, ये भी तो सियासत के रंग बहुत अजीब और गरीब हैं। ये आप लोगों को चुभे नहीं कभी ऐसा जो रोष दिखाया क्या मीडिया ने जब प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी ने ये शब्द बोले थे? और खासकर की जब ये भी बोला था कि लड़की अगर अचार बेचेगी सड़क पे खड़े होके तो बहुत जल्दी बिकेगा। ये कैसी भाषा है अमीश जी?
नहीं देखिए, आप इधर उधर की बात कर रहे हैं, मेरा सवाल सीधा है कि काफिला क्यों लुटा है।
क्या इस देश के प्रधानमंत्री को और उससे पहले गुजरात के गुजरात के इतने बड़े मुख्यमंत्री को ये शब्द शोभा देते हैं?
आप इधर उधर की बात कर रहे हैं, आप कोई दस साल पुरानी बात कर रहे हैं, कोई पांच साल पुरानी बात कर रहे हैं, कोई मैं मेरा सवाल बड़ा सीधा है, आप अपने आपके आपके अध्यक्ष ने बीते दो दिनों में जो बोला है, एक सेकंड मैडम, राधिका जी, राधिका जी, राधिका जी, राधिका राधिका जी, राधिका जी, राधिका राधिका जी, राधिका जी, आप अनकंफर्टेबल मत होइए।
एक महिला के लिए बोलना कांग्रेस की विधवा, पचास करोड़ की गर्लफ्रेंड। बात पुरानी बात पुरानी हो या नहीं, शब्द तो नहीं बदले। क्या मोदी जी ने आज तक माफी मांगी? बताइए। एक वीडियो दिखा दीजिए जहां पे मोदी जी ने हाथ जोड़ के कहा हो पार्लियामेंट में कि मुझे माफ कर दीजिए, मुझसे गलती हो गई। या इतना आक्रोश किसी और ने या आपने दिखाया हो कि मोदी जी ने कैसे सवाल कर दिए?
नहीं नहीं, ना मैं आक्रोश दिखा रहा हूं, ना मैं आक्रोश दिखा रहा हूं, मैं मैं सिर्फ विषय को रख रहा हूं और तार्किक तौर पे रख रहा हूं।
क्या आपने गुस्सा
मेरा निवेदन है अपनी बात को आप तार्किक तौर पे रखिए तो बेहतर होगा। राधिका खेड़ा, अपने आप अपनी पार्टी को डिफेंड करने के लिए, अपने अध्यक्ष को डिफेंड करने के लिए आपका आपका ये आपकी ये स्ट्रैटेजी हो सकती है, लेकिन एक मुझे बताइए, बीते दो दिनों के अंदर मैंने खबर बीते दो दिनों की अभी बात हो रही है, आप दस साल पुराना निकालेंगे, आठ साल पुराना निकालेंगे, पांच साल पुराना निकालेंगे, तीन साल पुराना निकालेंगे।
नो नो।
मेरा सीधा सवाल है, चूहे, शेर और कुत्ते से क्यों लगाव हो गया है कांग्रेस पार्टी को इतना, और खासतौर पे कुत्ते से इतना लगाव हो गया है कि हम लगातार देख रहे हैं कि मल्लिकार्जुन खड़गे ने तीन साल पहले भी यही बात बोली थी, फिर अभी ये बोली है, ऐसा क्यों?
अच्छा मुझे ये बताइए, उन्होंने चूहा और शेर किसको बोला? चूहा और शेर किसको बोला? किसको बोला कि इन्होंने अभी चूहा और शेर किसको बोला बताइए?
मैंने कुत्ते के पर सवाल पूछा, अरे जवाब दीजिए ना आप।
किसका नाम लेके बोला? कुत्ते। अच्छा, कुत्ते की बात हुई तो अच्छा हुआ आपने बात करी। यहाँ पे यहाँ पे बार बार सवाल आ रहे हैं कि इतना आहत हो रहे हैं सब कि बोल दिया कि आपका घर का कुत्ता भी बना। क्या आप उस समय आहत हुए थे जब गुजरात के मुख्यमंत्री ने बाकायदा ये बोला था? और कब बोला था? गुजरात के राइट्स के बाद, जो राइट्स के वजह से जो लोग पीड़ित थे उनके लिए क्या बोला था? अजी गाड़ी के नीचे कोई कुत्ता भी आ जाता है तो हमें दर्द होता है।
बिल्कुल नहीं बोला था नरेंद्र मोदी ने, ये ये मिस फायर है, बिल्कुल नरेंद्र मोदी ने नहीं बोला था।
राइट्स के जो पीड़ित लोग थे उनको तो प्रधानमंत्री अब तब के गुजरात के मुख्यमंत्री ने कुत्तों से जब इंसानों को जोड़ दिया था, राइट के जो परेशान लोग थे जिनके घर में पीड़ित थे उनको कुत्तों के साथ कंपेयर किया था, तब आप इतने आहत हुए थे अमीश जी?
2014 के लोकसभा चुनाव में बीबीसी को जो इंटरव्यू दिया था उसको मिसकोट करा था कांग्रेस पार्टी ने, तब भी इसकी बात हुई थी और अब भी इसकी बात होगी। और ना ना ना, ये करेक्ट करिए, अपने आप को करेक्ट करिए ना, बिल्कुल नहीं। गुजरात के दंगों के बाद नरेंद्र मोदी ने अगर ऐसा बोला है अगर ऐसा बोला है तो मुझे दिखाइए। गुजरात के दंगों के बाद 2014 के लोकसभा चुनाव में बीबीसी के इंटरव्यू में जिसका जिक्र हुआ था, और देखिए आप बिल्कुल गलत बोल रही हैं।
चलिए मैं अभी आपको वीडियो अभी शो पे ही दिखा देती हूँ। एक इंटरव्यू में कहा था, पता नहीं आप अपने चैनल पे वो चलाएंगे कि नहीं, क्योंकि मुझे नहीं याद वो कौन से चैनल का था, लेकिन क्लियर शब्द थे। अमीश जी, मैं व्हाट्सएप फैक्ट्री से बात नहीं करती और बिना किसी रिकॉर्ड और बिना किसी प्रूफ के साथ मैं बात नहीं करती हूँ, मैं बहुत जिम्मेदारी से बात करती हूँ
कुत्तों ना ना कुत्तों की बात करिए अभी आप। ये सियासत में kharge साहब को कुत्ता क्यों पसंद है? ओके ओके, sudhanshu trivedi, सुधां नहीं नहीं ओके नहीं नहीं ओके, sudhanshu trivedi, मैंने आपको करेक्ट करा आ,
और आप ये बात जानते हैं, मैं कभी उलझुल बातें नहीं करती।
देखिए राजनीति में
आ, राधिका जी, वो बीबीसी का इंटरव्यू था जिसको आप कोट कर रही थी, और और उस उसमें भी प्रधानमंत्री मोदी ने ऐसा बोला नहीं था जैसा आप बोल रही थी। मैं इसको करेक्ट करना चाहता हूं क्योंकि जिम्मेदारी है बतौर चैनल हमारी कि सही पर्सपेक्टिव जाए। और sudhanshu trivedi,
चलिए अच्छा हुआ अमीश जी आपने कुछ करेक्ट तो किया, क्योंकि जब ये लोग आप ही के शो पे, मेरे को याद है
sudhanshu trivedi, एक एक second, you made
आ,
पिछली बार
your point, you made your
देखिए
Sudhanshu जी के साथ आप ही के शो पे थी मैं,
point madam, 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 you made your point.
देखिए राजनीति में
जब बार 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 सोने से आलू, आलू से सोने वाला बयान बार बार ये गलत बता रही थी आम आदमी पार्टी, तब आपने करेक्ट नहीं किया, तब आप माइक बड़ी आसानी से ले गए थे।
Sudhanshu, okay okay okay,
चलिए कहीं तो आप आके कुछ करेक्ट करते, अच्छा लगा।
देखिए राजनीति में
ऐसे ही अगर congress पार्टी के खिलाफ जो बयान झूठे चल रहे होते वो भी करेक्ट करते तो मजा आएगा।
जी जी जी, मैं मैं madam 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 अभी ओके। देखिए बीते दो दिनों के अंदर जो बयान आए हैं वो हमने दिखाए।
देखिए राजनीति में
sudhanshu trivedi, ये कुत्तों पर इतना ज्यादा विवाद क्यों है? congress कह रही है कुत्तों में इसमें इतनी बड़ी चिंता क्यों है? चूहे से, चूहे और शेर से परेशानी क्यों है?
मुझे समझ में नहीं आता है। देखिए राजनीति में जो मर्यादाओं की शब्दों में निम्नता दिखाई पड़ी है, यह विगत 15-16 वर्ष में बहुत बड़ी है। इसकी शुरुआत 2007 के गुजरात चुनाव में सोनिया गांधी जी द्वारा मौत के सौदागर से हुई थी। मुझे समझ में नहीं आता congress अध्यक्ष पद में यह कौन सी फितरत है कि सोनिया जी बैठती है तो मौत का सौदागर नजर आने लगता है, rahul gandhi बैठते हैं तो कोविड में मोविड नजर आने लगता है, और अगर kharge जी बैठते हैं तो उनको मोदी जी में रावण और कुत्ता ये नजर आने लगता है। मगर जो बातें राधिका जी ने कही, मैं मानता हूं उसमें तो नाम लेके नहीं है, ये तो संकेत है और संकेत आपने अपने ऊपर मान लिया है, मतलब आपने तीर उठा के अपने ऊपर ले लिया है। मगर मैं जो उदाहरण देने जा रहा हूं इसमें किंतु परंतु की कोई गुंजाइश नहीं है। सीधे मोदी जी की मौत की कामना की गई। इमरान मसूद ने कहा मोदी जी का नाम लेके कि टुकड़े टुकड़े कर डालूंगा, बोटी बोटी काट डालूंगा। अभी आपके महाराष्ट्र के नेता, उनका नाम मैं भूल रहा हूं, अब्दुल राशिद, यानी क्या नाम, नाम था, जिन्होंने कहा ये इसी शब्द का प्रयोग किया, कुत्ते की मौत मरेगा। आपके गृह राज्य मंत्री रहे सुबोधकांत सहाय जी ने हिटलर की मौत शब्द का प्रयोग किया। अभी मधुसूदन मिस्त्री जी ने मोदी जी का नाम लेके कहा मोदी को औकात बता देंगे, जनता ने औकात बता दी किसकी क्या थी। kharge जी ने कहा कि मोदी जी का जी का नाम लेकर कहा कि मोदी के सौ सिर हैं क्या रावण की तरह। अरे भाई, ये तो सीधे मौत की कामना नाम लेकर, मैं चुनौती से कहता हूं, हमारे किसी नेता ने कभी आपके प्रधानमंत्री या राष्ट्रीय अध्यक्ष के लिए मौत की कामना और मौत के प्रकार बताए हो, चाहे 1975 का दमनकारी इमरजेंसी का दौर भी रहा हो, तो कभी इंदिरा जी की मौत की कामना और मौत के प्रकार नहीं बताए। इसलिए आप मुझे जवाब दीजिए कि उसके बाद आज, और मैं एक और बात कहना चाहता हूं, पहली बात, congress की जिस प्रकार के घटिया शब्द का प्रयोग kharge जी ने किया, यह congress की नीचे जाती मानसिकता का प्रतीक। और दूसरा यह कहना स्वतंत्रता आंदोलन का सारा श्रेय उनको है, तो ये बताइए जितने जनजातीय समुदाय के हमारे नेता थे जिन्होंने संघर्ष किया, चाहे सिद्धू कानू हो, तिलका मांझी हो, भगवान बिरसा मुंडा हो, वहां से लेकर जितने क्रांतिकारी थे, शचीन्द्रनाथ सान्याल, सूर्य सेन, बाघा जतीन, सरदार उधम सिंह, मदन लाल ढींगरा, चाफेकर बंधु, वीर सावरकर, चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव, अशफाक उल्ला खां, सबका अपमान।
जी जी
और जिन लोगों ने आजाद हिंद फौज के लिए बलिदान दे दिया, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, उनके साथ वाले, चाहे शहनवाज हो, ढिल्लन हो, सबका अपमान। अरे भाई, किस किस का अपमान कर रहे हैं? सबका अपमान और उसके बाद आप ही का सम्मान। ये मेरे विचार से स्वतंत्रता आंदोलन के साथ सबसे बड़ा अन्याय है। और मैं यह भी पूछना चाहता हूं, एक बार पहले भी पूछ चुका हूं राधिका जी, आपने अगर शोध कर लिया हो कि 1931 में इरविन के साथ congress ने पैक्ट किया, 31 से 47 तक बताइए कोई एक आंदोलन जो congress ने किया हो।
जी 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 रा, राधिका का वक्त है।
केवल 1942 का भारत छोड़ो आंदोलन जो दो महीने में समाप्त हो गया। बताइए 16 साल में कौन सा आंदोलन किया? ये इरविन से पैक्ट के बाद कौन सा पैक्ट हो गया? और 42 के भारत छोड़ो आंदोलन के बाद 42 से 47 तक कौन सा आंदोलन हुआ? बगैर आंदोलन के अंग्रेज छोड़ के चले गए।
ठीक है, मैं जवाब ले लेता हूं, जवाब ले लेता हूं। ओके ओके, राधिका, राधिका जी, राधिका जी अब आपका वक्त है।
ये अपने आप में इस बात का प्रमाण है कि स्वतंत्रता आंदोलन को लेकर congress का रवैया तथ्यों के विपरीत और अहंकार से भरपूर।
राधिका जी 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 राधिका जी अब आपका वक्त है। प्रधानमंत्री मोदी ने बोला था कि हम कुत्तों की संस्कृति से नहीं आते, हम उस संस्कृति से पले बड़े नहीं हैं। क्या आपको लगता नहीं है ये कुत्ते वाला बयान वाकई दुर्भाग्यपूर्ण है आपके अध्यक्ष द्वारा? कोई सामान्य नेता कहता तो आप कहते थे वो उसकी, उसकी पर्सनल राय है, लेकिन यहां तो अब आपका अध्यक्ष कह रहा है, बचेंगे कैसे इसके ऊपर?
बिल नहीं नहीं अमीश जी, अमीश जी, अमीश जी, फिर मैं आपको ना, आप जो कह रहे थे मैंने गलत बात बताई है, मैं आपके चैनल के माध्यम से फिर आपको बता दूं, वो वीडियो मैंने निकाल लिया है और इस बात, अपनी बात रखने के बाद मैं आपको टैग करके पोस्ट कर दूंगी और एग्जैक्ट शब्द जो मैंने कहे थे वही नरेंद्र मोदी जी ने कहे। शुरुआत तो कुत्तों से इंसानों को कंपेयर करने की उन्होंने की, हमने तो किसी इंसान को कुत्ते से कंपेयर नहीं किया, उन्होंने तो राइट पीड़ितों को कंपेयर कर दिया।
तो मोदी जी को फॉलो कर रहे हैं आप।
हमने तो इतना पूछा कि आपके घर का कोई जानवर भी मरा, कोई कुत्ता भी मरा, बताइए। और यहाँ पे बड़ी अच्छी बात है, सुधांशु जी ने कई सारे नाम गिन रहा है, आप मुझे बता दीजिए सुधांशु जी, चाहे आरएसएस हो या आगे जाके जो आपका जनसंघ बना, भारतीय जनता पार्टी, कोई भी आपका नेता हो, किसी ने किसी ने भी स्वतंत्रता संग्राम में किसी का कोई शहादत हुई, बता दीजिए। आप लोग तो मुझे ये बताइए ना कि देश, आप लोग तो उस पार्टी से आते हैं जिसके देश के हमारे हमारे देश के डिफेंस मिनिस्टर पार्लियामेंट में जाके हमारे शहीद जवानों के लिए भी शहीद इस्तेमाल नहीं करते हैं शब्द। आप तो खुद पार्लियामेंट में आपने खुद राजनाथ सिंह जी का दिन पहले जब उन्होंने कहा था हमारे सैनिक मारे गए, मर गए, शहीद शब्द नहीं बोला, सैनिक शहीद होते हैं, मारे नहीं नहीं जाते।
ठीक है, ठीक है, जवाब जवाब ले लेता जवाब ले लेते
तीसरी बात, बहुत अच्छा हुआ आपने आजाद हिंद फौज की बात करी, दस सेकंड लूंगी। आजाद हिंद फौज की आप बात कर रहे हैं, नेताजी सुभाष चंद्र बोस को आप अपना बना रहे हैं, तो ये भी बताइए जनता को 1941 हिंदू महासभा का जो सेशन हुआ था जिसमें आपके वीर सावरकर ने कहा था जो देश के युवाओं को कि अंग्रेजों की आर्मी ज्वाइन करो, अंग्रेजों की नेवी ज्वाइन करो और अंग्रेजों की फौज ज्वाइन करो, क्या वो सच नहीं?
जी जी बोलिए।
ये तो ऑन रिकॉर्ड है, हर जगह अवेलेबल है, खुद किताब में भी और संघ के कार्यालय पे भी मिलेगा।
ठीक है, ओके, सुधांशु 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 जी, सुधांशु जवाब जवाब, सुधांशु जी जवाब।
तो ये गलत नहीं था। आज आपको आजाद हिंद फौज याद आ रही है, लेकिन जिनको आप वीर सावरकर कह के सारी उपाधियां दे रहे हैं, सारे इनाम दे रहे हैं, वो तो देश के युवाओं को प्रेरित कर रहे थे कि अंग्रेजों की आर्मी ज्वाइन करें। और अब आप और किसके खिलाफ? नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी के खिलाफ, इसी आर्मी के खिलाफ जो वो खड़ी कर रहे थे।
ठीक है, जवाब ले लेते ना। ओके ओके, सुधांशु जवाब,
आज आपको ये याद आ रही है। साथ साथ ये भी तो बताइए ना, आप लोगों के नेताओं ने क्या गद्दारी करी आप लोगों की लीडर्स में?
सुधांशु।
क्या ये गद्दारी नहीं हुई कि देश के युवाओं को अंग्रेजों की फौज ज्वाइन करने के लिए प्रेरित किया जाए?
कुत्ता सामान्य शब्द है sudhanshu trivedi, इस पे आपत्ति नहीं जतानी चाहिए।
बस इतना बता दीजिए, जैसा हमारे अध्यक्ष जी ने पूछा कि कौन एक आपका आरएसएस का मुखिया हो या लीडर हो जो जिसकी शहादत देखी हो हमने स्वतंत्रता संग्राम में।
कुत्ता आज से सामान्य शब्द की श्रेणी में आ गया है। Okay okay, you made your point, you made your point. कुत्ता आप पार्लियामेंट्री, ओके, एक एक सेकंड राधिका जी, आपने अपने वक्तव्य को रख लिया, अब आप सुनिए। कुत्ता पार्लियामेंट्री शब्द की श्रेणी में congress ले आई है, उनको उनको लग रहा है कि कुत्ते में कोई आपत्ति नहीं है, तो कुत्ता पार्लियामेंट्री शब्द अब आज से हो गया है congress की भाषा में।
आप देखिए कुत्ते के साथ पहले तो मैं कुत्ते के साथ साथ जरा इनको इनकी पृष्ठभूमि वाला विषय भी याद दिला दूं। इन्होंने कहा कौन सा नेता, तो मैं आज चुनौती से कहता हूं, बताइए congress पार्टी, कोई congress का अध्यक्ष है इसके समकक्ष स्तर का नेता। हमारे तो संस्थापक अध्यक्ष श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी स्वतंत्रता के बाद पहला अपना प्राण न्यौछावर करने वाले राजनीतिक व्यक्ति थे। मैं पूछना चाहता हूं, congress का स्वतंत्रता आंदोलन में एक अध्यक्ष स्तर का नेता बताइए जो अंग्रेजों की गोली से मारा गया हो, एक नेता बताइए जो फांसी चढ़ा हो, एक नेता बताइए जिसको काला पानी हुआ हो, और लाला लाजपत राय जी को छोड़कर एक नेता बताइए जो लाठियों से भी घायल हुआ हो। गजब का स्वतंत्रता आंदोलन लड़ा है आपने, अद्भुत स्वतंत्रता आंदोलन लड़ा है। और हमारी स्थापना हुई उन्नीस सौ इक्यावन में, और पूछते हमसे उन्नीस सौ सैंतालीस की बात, इस आधार पर कि आपका मातृ संगठन तो आरएसएस था जिससे आप निकले थे। हां, हम कहते हैं हमारा मातृ संगठन राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ था, तो congress का मातृ संगठन कौन था? अठारह सौ पचासी में एक ब्रिटिश अधिकारी एलन ऑक्टेवियन ह्यूम के द्वारा बनाई गई congress, जिसमें पहले पच्चीस साल में एक नहीं चार या पांच अध्यक्ष ब्रिटिश सरकार के सेक्रेटरी रहे, George Yule, Alfred Robb, William Wedderburn, यहां तक कि वीर सावरकर को जिस उन्नीस सौ दस में दो जन्मों के काला पानी की सजा हुई, उस समय भी congress का अध्यक्ष एक सचिव। तो ये बताइए, आपका तो मातृ संगठन ब्रिटेन की सरकार हो गई, अब जवाब दे दीजिए। और सावरकर जी पे तो छोड़ने के बाद भी किताब लिखने पे प्रतिबंध था, और नेहरू जी को जेल में रहते हुए किताब लिखने के लिए सेक्रेटरी भी मिल रहा था, खानसामा भी था खाना बनाने के लिए, पूरी सुविधाएं थी, सेक्रेटरी भी था, जलवाए जलाल से जेल में रहते थे और आके भाषण देते। अब मैं आज की बात पे आता हूं। ये कुत्ता शब्द, ये रावण शब्द, ये औकात दिखा देंगे शब्द, ये किस प्रकार के शब्द हैं? और अभी भारतीय सेना के लिए पीटे जाते हैं शब्द, भारतीय सेना के चीफ के लिए सड़क छाप गुंडा जैसा शब्द, ये क्या हो गया है congress पार्टी को?
जी
देश के किसी भी प्रतिमान प्रतिष्ठान के ऊपर इस प्रकार की बात करना मेरे विचार से कांग्रेस के मानसिक दिवालियापन का प्रतीक है।
जी, मैं राधिका खेड़ा, क्या आपको जो BJP का आरोप है कि दिवालियापन है और कुत्ता आपको बड़ा संस्कारी शब्द लग रहा है, आपको लग रहा है कुत्ते में कोई आपत्ति नहीं है, आप कुत्ते शब्द से सहमत हैं, आपको पार्लियामेंट्री शब्द लग रहा है कुत्ता?
मानसिक दिवालियापन बिल्कुल सही शब्द कहा, मैं बिल्कुल मानती हूँ, ये बिल्कुल उचित, बिल्कुल सही कह रहे हैं सुधांशु जी, आखिर सच जुबान पे आ ही गया, बिल्कुल सही कह रहे हैं।
हाँ या हाँ या हाँ या ना में जवाब दीजिएगा। कुत्ते, पहले कुत्ते पर आपकी मैं राय ले लेता हूं। कुत कुत नहीं ना sir, madam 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 madam, कुत्ता शब्द आपको पार्लियामेंट्री लग रहा है?
मोदी जी के जो ये शब्द थे, आपने खुद बता दिया क्या थे। पचास करोड़ की गर्लफ्रेंड, कांग्रेस की विधवा, जर्सी काओ, जर्सी बछड़ा, है ना, ये सब शब्द याद है ना। और डॉक्टर मनमोहन सिंह जी रेनकोट पहन के नहाते, स्नूप रखा, स्नूप रखा तो उन्होंने पार्लियामेंट में बोला था। ये कौन सा मानसिक दिवालियापन था बताइएगा?
कब बोला था स्वरूप नखा?
पचास करोड़ की गर्लफ्रेंड,
सूपनखा वर्ड
कब बोला था स्वरूप
आपके किसी
नहीं बोला था,
नखा?
आ, किसी के घर की महिला के लिए अगर ऐसे शब्द बोला जाए तो आपको कैसे लगेगा?
बिल्कुल गलत है, सूपनखा वर्ड नहीं बोला था
वो भी तो एक फेलो पार्लियामेंटेरियन है शशि थरूर जी।
शूर्पणखा कब बोला था? ओके ओके, इस, इस, इस पे सुधांशु कहना चाहते हैं, सुधांशु जी कुछ कहना चाहते हैं।
और और अगर ऐसा बोला जाए तो आपको कैसा लगेगा?
सुधांशु शूर्पणखा, शूर्पणखा पर बोलिए sudhanshu trivedi.
हमारे परिवार वाले के लिए अगर आप बोलेंगे मेरी मां सम्मान श्रीमती सोनिया गांधी जी के लिए ये शब्द बोले गए कांग्रेस की विधवा, ये कौन सा मानसिक दिवालियापन था sudhanshu trivedi जी, जरा बताइए आज देश को।
भाई। अच्छा, किसी का नाम लेके सूपनखा बोला था क्या? आपने तो कहा मोदी जी की बोटी बोटी काट डालेंगे, आपके कांग्रेस के उपाध्यक्ष इमरान मसूद ने बोला।
शूर्पणखा नहीं बोला था प्रधानमंत्री ने, मेरी जानकारी में तो नहीं है, शूर्पणखा संसद के अंदर नहीं बोला था।
प्रधानमंत्री ने कांग्रेस की विधवा तो बोला, पचास करोड़ की गर्लफ्रेंड तो बोला, जर्सी गाय तो बोला, ये मानसिक दिवालियापन था कि क्या था बताइए?
उन्होंने सिर्फ यह कहा था कि रामायण की हंसी याद आ गई। हाँ, तो ये बताइए, ये बताइए, अरे सुनिए, उन्होंने कोई बात बोली तो किसी का नाम तो नहीं लिया।
आप ही बता दीजिए अमीश जी, ये शब्द क्या थे?
आपके नेता ने तो smriti irani जी का नाम लेके latke jhatke वर्ड यूज किया।
आप मुझे बताइए ये मोदी जी ने शब्द बोले कि नहीं बोले सुधांशु जी? बस इतना बता दीजिए। आपकी घर, आपकी माता जी के लिए अगर ऐसे शब्द बोले होते मोदी जी ने तो आपके अंदर कितना रोष होता।
आपके लोग तो फर्स्ट नाउन में बोल रहे हैं, स्पेसिफिक बाय नेम बोल रहे हैं, और आप लोग तो अपने ऊपर मान ले रहे हैं।
मेरी माँ के लिए बोले, सोनिया गांधी जी मेरी माँ है, हर इस कांग्रेस कार्यकर्ता की माँ है, हमारी माँ के लिए ऐसे शब्द बोले, और हमारी माँ हो या अमीश जी आप
काफी तकलीफ है आपको, नहीं ये, ये आपको काफी तकलीफ है मैडम गांधी के लिए जो शब्द बोले गए। एक सेकंड राधिका, आपको बड़ी तकलीफ है, ये आपको बड़ी तकलीफ है कि मैडम गांधी के लिए जो शब्द बोले गए उससे आपको बड़ी तकलीफ है।
तो आप भी बर्दाश्त नहीं करेंगे। बिल्कुल है, आपको भी होनी चाहिए इस
एक सेकंड सुनिए ना, पूरी बात को सुनिए। वो तकलीफ आपकी वाजिब हो सकता ही है, लेकिन smriti irani भी शायद किसी की मां है, वो लटके और झटके दिखाती है, वो लटके और झटके दिखाती है। इस तरह का बयान, और अगर मैं कोट एंड कोट करके बोलूं तो यह बड़ा अमर्यादित बयान है। smriti irani अमेठी में आती हैं और लटके झटके देकर, लटके झटके देकर चली जाती हैं। smriti irani भी किसी की मां है सुब्रास्त्रा, वो भी किसी की मां है, वो भी किसी की बेटी है। वो गांधी परिवार की नहीं है, उसने गांधी पर, पर, परिवार के rahul gandhi को जरूर चुनाव हराया है, लेकिन लटके लटके झटके देकर चली जाती है।
जी अमित जी, स्मृति जी के ऊपर
ये शब्द इतना खराब है।
है, मगर भारत माता माता
एक सुधांशु कुछ कहना है, एक सेकंड सुब्रास्त्रा, सुधांशु बोलिए आप, तीस सेकंड।
बस एक लाइन, एक लाइन। अभी राधिका जी ने कहा कि सोनिया गांधी जी हर कांग्रेस कार्यकर्ता की माता हैं, मान लिया मैंने, आपका भाव है, मगर भारत माता को तो माता नहीं बोलते, भारत माता की जय तो नहीं बोलेंगे, मगर सोनिया माता माता है।
क्यों नहीं बोलते? मैं तो बोल रही हूँ भारत माता की जय, आप बोलिए गोडसे मुर्दाबाद।
अद्भुत तर्क है, इसीलिए आप लोग की स्थिति ये हो गई है कि मानसिक दिवालियापन
चलिए महात्मा गांधी के कातिल गोडसे मुर्दाबाद बोलिए। मैं तो बोलती हूँ भारत माता की जय। हम लोग तो तिरंगे का सम्मान करते आए, आप लोग तो तिरंगे को भी कहते थे कि ये देश के लिए अशुभ है। आप क्या बोल रहे हैं? आप तो हिस्ट्री के और आरएसएस के बहुत अच्छे ज्ञाता है, याद है ना सुधांशु जी, तीन रंग जो थे तिरंगे के, आप लोग, आप लोगों ने तो अपने मुख्यालय में तिरंगा भी नहीं लहराया। भारत माता की जय, जय हिंद, ये तो हमारे देश में हम लोगों ने सब कहा है, आप तो इसके खिलाफ थे।
जी।
अब बोलिए गोडसे मुर्दाबाद, मान जाएंगे। बोलिए,
आ गई। चलिए मैं बताता हूं, गांधी जी का पूरा राजनीतिक दर्शन राम राज्य, उनका नित्य का रघुपति राघव राजा राम, अंतिम शब्द हे राम।
बोलिए ना गोडसे मुर्दाबाद। गोडसे मुर्दाबाद नहीं बोलेंगे,
जिस दिन आपने कहा महात्मा गांधी एक व्यक्ति नहीं विचार थे और उनकी आत्मा थी राम, जब आपने कहा कि राम झूठे थे, राम काल्पनिक थे, तो आपने गांधी की आत्मा की हत्या की।
गोडसे मुर्दाबाद नहीं बोलेंगे। आप भी लगता है
आप कहिए गांधी की आत्मा का हत्यारा गांधी परिवार मुर्दाबाद, मैं कहने के तैयार हूं गांधी के शरीर का हत्यारा गोडसे मुर्दाबाद।
गोडसे मुर्दाबाद बोल के तो
ठीक है, जी जी।
बताइए, महात्मा गांधी आत्मा का हत्यारा बड़ा या शरीर का हत्यारा बड़ा?
अरे सुधांशु जी, आज तो आप गोडसे मुर्दाबाद नहीं बोल पाए, सब अब आप जो भी बोल ले
बोलिए। मैं कहने को तैयार हूं शरीर का हत्यारा मुर्दाबाद। आप कहिए
जी जी जी।
सब ऐसे ही है, कोई नहीं।
गांधी की आत्मा का हत्यारा उनकी समाधि पे लिखे
गोडसे मुर्दाबाद बोल।
ठीक है, जी जी।
हे राम शब्द को झूठा कहने वाला गांधी परिवार मुर्दाबाद हो गया सामने, समझ में आ गया।
जी, मुझे मुझे, मैं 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 राजकुमार भाटी और शुभ्रास्त्रा शुभ्रास्त्रा मैं आप दोनों के पास आऊंगा, लेकिन मुझे भी ब्रेक के लिए रुकना है। मैं ब्रेक के बाद वापस आ रहा हूं, आप देख रहे हैं आर पार।
इन्होंने कहा आपके वीर सावरकर, भाई राधिका जी को ध्यान नहीं है क्या? इंदिरा जी इन्हीं के नेता थी। इंदिरा जी मुझे नहीं लगता भाजपा या राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की कार्यकर्ता रही हो या भाजपा की नेता कभी भी रही हो। वीर सावर सावरकर को वीर की उपाधि किसने दी, ये तो मैटर ऑफ हिस्टोरिकल रिकॉर्ड है, इसके लिए बहुत ज्यादा बहस करने की जरूरत नहीं है। चार पांच चिट्ठियां अगर अपने ही आर्काइव्स, अपने ही congress कार्यालय के लाइब्रेरी में देख लेती तो इनको पता चलता कि वीर की उपाधि किसने दी, क्यों दी। दूसरी बात इन्होंने कही कि आ, आजाद हिंद फौज का नाम आता है, भाई क्यों नहीं आए? आजाद हिंद फौज का नाम क्यों नहीं आए? जिस तरीके से आज जापान और भारत के रिश्ते इतने मजबूत हैं आमिष जी कि मणिपुर तक जाकर के एमओयू साइन हो रहे हैं, वो उसी आजाद हिंद फौज की देन है।
जी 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 जी।
लेकिन इनको ये समझ नहीं आएगा क्योंकि जिन्होंने, जिस नेहरू ने बाय बाय असम कहकर पूरे नॉर्थ ईस्ट को धता बता दिया, छोड़ दिया ना, जब युद्ध हुआ था चीन के साथ, तो उनको ये बातें समझ में नहीं आएगी। ये बहुत ही धरातल की बातें हैं जिससे congress का आज तो खैर कोई लेना देना नहीं रह गया। बार बार सवाल उठाया जाता है कि संघ ने क्या किया आजादी के लिए। ये बात सुधांशु जी ने उठाई कि भाई congress ने क्या किया आजादी के लिए, और मैं उसमें बहुत जाना नहीं चाहती हूँ क्योंकि किताबों किताबें लिखी जा रही हैं। पिछले 10-15 सालों में जो किताबें लिखी गई हैं वो अभी का एक पर्सपेक्टिव जो है हमारे इंडिपेंडेंस मूवमेंट का, उसको चैलेंज कर, करते हुए कितने हिस्टोरियंस लिख रहे हैं।
जी जी जी।
मैं वहां भी नहीं जा रही, मैं सिंपल सी बात बोल रही हूं।
ठीक है,
जब पार्टीशन हो गया, और पार्टीशन मैं बता दूं, पार्टीशन congress पार्टी के मंतव्य से नहीं हुआ, फैंटास्टिक नॉनसेंस कहते हुए नेहरू जी ने जाकर के साइन किया। महात्मा गांधी के विरोध में साइन किया वो जाकर के। तो ये लोग क्या बात कर रहे हैं? और पार्टीशन के बाद जब वहां से शरणार्थी आए लुटे पिटे अवस्था में, मैं जिस घर में ब्याही हूं वो खुद एक एक रेफ्यूजी परिवार है, वहां जिस स्थिति में लोग आए उनको रिसीव करने के लिए congress का एक कार्यकर्ता खड़ा नहीं था, उनको रिसीव करने के लिए राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के कार्यकर्ता थे। तो राधिका जी को थोड़ा सा पढ़ाई करके और तब आना चाहिए डिबेट में, क्योंकि व्हाट्सएप ज्ञान कहती तो है कि नहीं है, लेकिन जितने भी इनकी ज्ञान चक्षु यहां खुले हैं वो व्हाट्सएप ज्ञान है। और एक चीज मैं आपको कहना चाहती हूं हमीश जी, कुत्ते से आ, आ, पंगा लेना तो दक्ष प्रजापति को भी महंगा पड़ गया था।
मैं जवाब दे दूं उनको अब मेरे पे व्यक्तिगत टिप्पणियों का?
जी आप जी
कुत्ते से तो आ, आ, पंगा लेना दक्ष प्रजापति तक को महंगा
मैं जवाब दे दूं जो मेरे पे व्यक्तिगत टिप्पणियां हुई हैं उनका?
जी जी नहीं, किसी ने व्यक्तिगत टिप्पणी नहीं करी है,
पड़ गया। कुत्ता इतना ज्यादा हमारे, एक मिनट राधिका जी, एक मिनट, एक
नहीं,
वो आधे घंटे बाद
मिनट,
बिल्कुल हुई है।
बोली।
हमारे सांस्कृतिक हमारे सांस्कृतिक हमारे
मेरे ज्ञान को लेकर चक्षु वक्षु मैं जवाब देना चाहूंगी।
एक राजकुमार भाटी बोल ले, फिर आप बोलिएगा।
सांस्कृतिक नहीं नहीं आप, मैंने कोई व्यक्तिगत टिप्पणी नहीं की है, मैं फिर से बोल देती हूं मैंने क्या कहा। मैंने कहा आपको लगता है कि आपको व्हाट्सएप ज्ञान प्राप्त नहीं है, लेकिन आपने अपनी बेसिक रिसर्च अपने congress कार्यालय के लाइब्रेरी से नहीं किया। ये व्यक्तिगत टिप्पणी नहीं है, इसको खारिज आप कर सकती है।
हाँ, मेरी पढ़ाई पे जा रहे, मैं भी जवाब दे देती हूँ, क्या हो गया इसमें?
एक अंतिम बात सुन लीजिए, फिर आप खारिज करते रहिएगा, क्योंकि सुनिए ना, क्योंकि मैं नेता नहीं हूं, मुझे आपके आपसे बहुत देर बहस नहीं करनी है, मेरा समय कीमती है। मैं एक अंतिम बात कहना चाहती हूँ।
अरे आप जो भी हो, मेरे को क्या लेना देना है।
एक चीज है अमित जी, कुत्ते को लेकर इतनी राजनीति जो चल रही है, महादेव महादेव ने कुत्ते की जो सेंसिटिविटी है और उसका उसका जो विजडम है उसको देखते हुए काले कुत्ते को अपना वाहन बनाया जब वो भैरव रूप में होते हैं। तो तो ये तो इनको तो लगता है कि किसी चीज का ज्ञान नहीं है। चूहा कह रहे हैं, चूहा तो गणेश जी का वाहन है। पिछली बार कमल को लेकर के इतनी बड़ी कंट्रोवर्सी कर दी इन्होंने, इनको पता ही नहीं था कि अष्टलक्ष्मी जिस पे विद्यमान होती है वो स्वयं कमल है।
जी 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 मैं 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 आपको मौका दूंगा, मैं आपको मौका दूंगा आगे।
तो इन लोगों से कल्चरल इश्यूज पे क्या बात करना जिनको खुद ही कल्चरली डीरेसिनेटेड लोग हैं।
जी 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 क्योंकि आप पहली बार बोली थी इसलिए मैंने आपको निर्विरोध मौका दिया, आपने You made your point.
जी।
मैं रुक करता हूं राजकुमार भाटी आपका, क्या आपको लगता है ये जो कुत्ते आ, को लेजिटिमाइज किया जा रहा है, पार्लियामेंट्री भाषा में कहा जा रहा है, क्या आपको, और साथ ही साथ smriti irani पर टिप्पणी करी congress के एक नेता ने, क्या आपको वो जायज लगता है? और ये इस बैकग्राउंड में है जब समाजवादी पार्टी का मीडिया सेल क्या कुछ ट्वीट कर रहा है, वो बड़ी चर्चा में है, किस तरह की भाषा की ट्वीट करता है।
नहीं, चलो आप एक जागरूक पत्रकार हैं, हर किसी की प्रतिक्रियाओं पर नजर रखते हैं, ये अच्छी बात है, आपकी प्रशंसा की जानी चाहिए। सब समाज में विमर्श की भाषा बहुत ही शालीन और बहुत मर्यादित होनी चाहिए, अमर्यादित भाषा के लिए कोई स्थान नहीं है।
जी जी जी
और ये चिंता की बात है कि आजकल राजनीति में बड़े खराब शब्दों का प्रयोग होने लगा है, लेकिन ये कठोर सत्य है, बिल्कुल शीशे की तरह साफ सत्य है कि इस नई शब्दावली को देने का काम BJP और आरएसएस ने किया है। 2014 के बाद जो नई शब्दावली लेके आए हैं, जो गाली गलौज की शब्दावली लेके आए हैं, राधिका जी ने बहुत से शब्द बताए, बहुत से वाक्य बताए, मैं कुछ और नए बता देता हूं, उन्हें रिपीट नहीं करना चाहूंगा। टुकड़े टुकड़े गैंग, शहरी नक्सल, ये ये शब्द जो है ये भारतीय जनता पार्टी लेकर आई है और इनके अधिकृत प्रवक्ता बोलते हैं।
इन शब्दों में गाली है?
और ऐसे ऐसे शब्द, इतनी गाली गलौज मैं थोड़ी देर बोल लूं, जो सुब्रास्ता जी इतना लंबा भाषण उनका हो गया, मुझे उनका आधा समय दे दें खाली आप, उन, उनका आधा।
जी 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 आप बोलिए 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 सर, बोलिए प्लीज बोलिए।
देखिए आप अब देखिए, चिंता की बात यह है कि जब भारतीय जनता पार्टी के लोग अपशब्दों का प्रयोग करते हैं, गालियों का प्रयोग करते हैं, इनके बड़े बड़े नेता प्रधानमंत्री से लेकर मुख्यमंत्री तक करते हैं, अधिकृत प्रवक्ता करते हैं चैनलों पे, तो ना तो कोई चैनल डिबेट करता है ना पुलिस पूछताछ करती है। और विपक्ष का कोई नेता एक थोड़ा बहुत इधर उधर हो जाए, कभी गलती से हो जाता है, कभी जानबूझ के भी होता है, मैं उसका समर्थन नहीं करता बिल्कुल भी, लेकिन तुरंत पुलिस एक्टिव हो जाती है, तुरंत चैनल एक्टिव हो जाते हैं एक एक शब्द पे। क्या आप मुझे बताना चाहेंगे कि जो हमारे मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश के योगी आदित्यनाथ कह रहे थे कि मैं मई जून की गर्मी में शिमला बना देता हूं, ये मर्यादित भाषा है क्या? उन्होंने सदन के अंदर, उत्तर प्रदेश विधानसभा के अंदर खड़े होकर कहा मैं लाल टोपी वालों को सुधार दूंगा और मैं गुंडागर्दी निकाल दूंगा। ये क्या शालीन भाषा है, क्या मर्यादित भाषा है? तो चिंता की बात यह है कि, और मैं फिर दोहराना चाहूंगा, 2014 के बाद भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस ये खराब शब्दावली लेकर आए हैं, नई शब्दावली लेकर आए हैं, गाली गलौज करते हैं।
ठीक, जी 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 बिल्कुल, आपने, आप जी जी आप एसपी
और आपने हमारी मीडिया सेल का जिक्र किया अमीश जी, आखिरी आखिरी एक दो वाक्य बोल दूं बस।
जी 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 मतलब उसने तो भाषा, उसने तो भा, उसने तो भाषा को चार चांद लगा दिए हैं।
हमारी
उसने तो सोनागाछी, जीबी रोड यानी प्रोस्टिट्यूशन के एरिया के साथ एक प्रवक्ता को उन शब्दों के साथ नवाजा। आपको लगता वो जायज था? ये शब्द मुझे बोलने में भी शर्म आ रही है अपने कार्यक्रम के अंदर, लेकिन बोला आपकी पार्टी के अधिकृत हैंडल ने बोला और उसको आपके ट्वीट जस्टिफाई करते हैं।
अमीश देवगन जी आपके शो में, अमीश जी आप,
जब एक पत्रकार कहता है कि अमर्यादित हो गया है वो, आप उसको जस्टिफाई करते हैं। ये कहां, और आप भाषा पे ज्ञान दे रहे हैं और अर्बन नक्सल आपको गाली नजर आ रही है।
अमीश जी आपके शो में, आपके आपके शो में, आपकी डिबेट में मेरे साथ भारतीय जनता पार्टी के स्टार जो प्रवक्ता हैं संबित पात्रा, उन्होंने मेरे नेता के लिए गाली दी थी, आपने एक बार नहीं टोका था। मैंने बदले में उन्हें उन्हें चिंदी चोर चिंदी चोर कहा था, वो वीडियो बहुत वायरल हुई थी, आपके शो में हुआ था।
नहीं, क्या गाली दी थी आपके नेता को?
मेरे नेता को गाली दे रहे थे वो, खले खुलेआम गाली दे रहे, सरेआम गाली दे रहे थे, आपने नहीं टोका था।
आपके नेता को क्या गाली दी थी? क्या गाली दी थी? क्या गाली दी थी? क्या गाली, क्या गाली दी थी मुझे बताइए।
जब हैं
ऐसा ऐसा मेरे कार्यक्रम में संबित पात्रा ने क्या बोला था जो मुझे पता नहीं है?
टोटी चोर कहा था उन्होंने, संबित पात्रा ने टोटी चोर कहा था मेरे नेता को, और आपने नहीं टोका था, आप कभी नहीं टोकते हैं।
अरे चौकीदार चोर नरेंद्र मोदी को कहा जाता है, देश के प्रधानमंत्री को, ठीक है।
ये इन लोगों को आप खुला छोड़ देंगे,
अच्छा, मतलब चौकीदार टोटी चोर गाली आपकी लिहाज से, ओके।
मतलब वो वो जायज है, उसे आप जस्टिफाई करेंगे, उसे आप जस्टिफाई करेंगे और माफ करें।
नहीं, मैं तो किसी चीज को जस्टिफाई नहीं करता, ना चौकीदार चोर, ना चौकीदार चोर जस्टिफाइड है, ना टूटी चोर जस्टिफाइड है, लेकिन हम रोक सकते हैं क्या?
जो जो देखिए मैं और
ओके, sudhanshu trivedi जवाब देंगे इस बात का।
और मैंने तो नहीं कहा, नहीं मैंने तो नहीं कहा, मेरे नेता ने तो नहीं कहा,
सुधांशु जी जवाब। ओके ओके ओके, sudhanshu trivedi
देखिए राजकुमार भाटी जी ने,
मैंने और मेरे नेता ने तो नहीं कहा। भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता निम्न स्तरीय भाषा बोलते
नहीं, ये जीबी रोड, ये जीबी रोड सोनागाछी किसने
राजकुमार
हैं,
बोला?
भाटी जी को मैं याद
घटिया भाषा बोलते
किस पार्टी के हैंडल ने
दिलाना चाहता हूं।
हैं, अपशब्द बोलते हैं।
बोला?
आ, भाटी जी, भाटी जी आपने कहा 2014 के,
मीडिया से हमारा, हमने बार बार चेतावनी दी है कि हमारे नेता के लिए अपशब्द मत बोलिए। और
ओके, जवाब sudhanshu trivedi.
देखिए, आपने कहा 2014 में हमारी सरकार आने के बाद अपशब्दों का प्रयोग हुआ।
नहीं सुधांशु जी से पहले मैं दो वाक्य और बोल दूं, केवल दो, दो वाक्य मुझे बोलने दें, सबसे कम समय मुझे ही दिया आपने,
मैं याद दिलाना चाहता हूं, अब बोल लीजिए।
एक सेकंड, आपने बोल लिया, अब आपने आपने साढ़े चार मिनट बोला है सर।
दो दो वाक्य मुझे बोलने दें कृपया।
सर आपने साढ़े चार मिनट बोला, अब जवाब सुन लीजिए sudhanshu trivedi का। सुधांशु जी बोला, अब आपने साढ़े चार मिनट बोला आपने।
अरे मैंने कहा साढ़े चार मिनट बोल, चलो आप सुधांशु जी और सुब्रास्ता जी का भाषण कराइए, कोई बात नहीं है, हमें तो इतना ही समय पर्याप्त है।
ओके सुधांशु जी एक मिनट आपका है, फिर राजकुमार भाटी बोलेंगे।
देखिए देखिए, भाटी जी ने अभी एक बात कही कि 2014 में हमारी सरकार आने के बाद अपशब्दों का प्रयोग हुआ। तो मैं भाटी जी के सुलभ संज्ञान के लिए याद दिलाना चाहता हूं, ये 2014 के चुनाव से पहले कोट अनकोट मोदी जी की बोटी बोटी काट डालूंगा ये कहने वाला कौन था? इमरान मसूद उस समय समाजवादी पार्टी का सदस्य था और वो चुनाव लड़ रहा था, मगर congress की जुगलबंदी देखिए, बोटी बोटी काटने वाले व्यक्ति को कोटि कोटि नमन करते हुए अगले दिन rahul gandhi उसके पक्ष में चुनाव प्रचार करने गए और 2014 के बाद सपा के उस नेता को बाकायदा ससम्मान लाके उत्तर प्रदेश congress का उपाध्यक्ष बना लिया। और भाटी जी आप शायद भूल गए, ये भाषा की मर्यादा कहां से खत्म होनी शुरू हुई? 1990 में आपके नेता आजम खान ने बोला था भारत माता के लिए डायन शब्द, बाकी तो छोड़ दीजिए किस नेता के लिए क्या बोला गया, भारत माता के लिए ऐसा।
नहीं बोला था सुधांशु जी, आप गलत कोट कर रहे हैं, गलत बोल रहे हैं, आप झूठ बोल रहे हैं, नहीं बोला था।
और देखिए मजे की बात, जि, जिस समय इन्होंने, अरे भाई ये तो अखबारों में बड़ा, अखबारों में बड़ा स्थापित सत्य था भाई, इसमें किसी प्रकार की, अरे भाई इतने अखबारों में बहुत ही स्थापित सत्य है।
आजम खान आपसे बड़े देशभक्त हैं, आपसे बड़े देशभक्त हैं, इस तरह के आप यही तो खेल खेलते हैं आप, इस तरह का झूठ बोलेंगे आप, उस झूठ को बार बार रिपीट करेंगे, उस झूठ को सच सिद्ध करने की कोशिश करेंगे।
उन्होंने कहा था कि भारत माता एक डायन की तरह है जो मुसलमानों को खा जाना चाहती है। और इतना ही नहीं, कटु शब्दों का प्रयोग आपके नेताजी ने, आप अपने अपने टर्न पे बोलिए मान्यवर, आपके, आपके, आप, आप, अरे आपके अपने टर्न पे बोलिए भाई।
आजम खान आपसे बड़े देशभक्त हैं और आपसे अच्छी उनकी भाषा है, आप गलत कह रहे हैं, बिल्कुल झूठ बोल रहे हैं, आप गलत आरोप लगा रहे हैं, बिल्कुल गलत आरोप लगा रहे हैं आप।
अरे सुन तो लीजिए, अभी सारा दूध का दूध पानी का पानी होता।
नहीं नहीं नहीं, झूठ बोल रहे हैं आप, बिल्कुल झूठ बोल रहे हैं, सफेद झूठ बोल रहे हैं।
अरे आपके नेता मुलायम सिंह जी ने कहा 2017 में यूपी विधानसभा चुनाव के दौरान सरोजनी नगर में चुनाव प्रचार के दौरान कहा कि मैं इससे ज्यादा और क्या करवा सकता था, मैंने 16 हिंदू मरवा दिए थे, मरवा दिए शब्द प्रयोग किया और यह कहा 40 भी मर जाते तो गम नहीं था।
और ये bjp के, bjp आरएसएस में ट्रेनिंग दी जाती है कि झूठ बोलो और झूठ को बार बार दोहराओ, झूठ को रिपीट करते रहो, रिपीट करते रहो, तो झूठ सच जैसा लगने लगेगा। ये आपको ट्रेनिंग दी जाती है। नो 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 नो,
यह बड़ी मर्यादित भाषा थी, है?
नहीं नहीं बिल्कुल हो सकता है सुधांशु, एक सेकंड, हो सकता है सुधांशु जी ये डायन वाली बात गलत बोल रहे हो।
लड़कों से गलती हो जाती है, बड़ी मर्यादित भाषा थी।
एक सेकंड, एक सेकंड, मैं आपने बोला कि 2014 के बाद, 2014 के बाद एक इंसिडेंट था, अंडरगारमेंट बता रहे थे आजम खान एक भारतीय जनता पार्टी की नेत्री का, याद आपको दिलाऊं कौन थी वो नेत्री और किस अंडरगारमेंट की बात कर रहे थे वो?
हाँ नहीं, मुझे पता है, मुझे पता है, मैंने भी सुना, आपने भी सुना।
वो तो पहले इनकी समाजवादी पार्टी में ही थी।
और अमीश देवगन जी, अमीश देवगन जी, उस पर लगातार एक सप्ताह तक डिबेट हुई।
हाँ, अब वो अपशब्द, वो अपशब्द किसने बोले थे किसको?
बिल्कुल बिल्कुल, मैंने सुना था, उस पर लगातार एक सप्ताह तक डिबेट हुई। और आपने अभी थोड़ी देर पहले बोला था पुरानी बात मत उठाओ, लेकिन विपक्ष की आप पुरानी बात उठाएंगे,
बोल दीजिए, वो भी नहीं बोला था। आज से 10 साल बाद वो भी मना कर देंगे, वो भी हुआ नहीं था। आज से 10 साल बाद राजकुमार भाटी आप नहीं होंगे, कोई और होगा, मैं एंकर नहीं होऊंगा तो कोई और होगा, बोल देंगे ये भी नहीं बोला था, जैसे डायन नहीं बोला था तब आजम खान ने ये भी नहीं बोला था।
विपक्ष की आप पुरानी बात उठाएंगे। डायन नहीं बोला था मैं, आप अगर आप बोलने का मौका देंगे, जब आप सुनेंगे तो आपको भी पता, ये सिद्ध हो जाएगा कि नहीं बोला था।
सर अखबार भरे पड़े हैं, चलिए वो विषय नहीं है, अखबार भरे पड़े हैं।
उन्होंने जवाब में कहा था, उन्होंने जवाब में कहा था कि क्या भारत माता डायन है जो अपने बच्चों को खाएगी? उन्होंने ये कह के बोला था, ये नहीं कहा था कि भारत माँ डायन है।
ठीक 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 है ठीक है। ओके शुभ ओके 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 सुधांशु।
इसी तरह तो गलत कोट करते हैं, इसी तरह गलत कोट करते हैं।
जी, sudhanshu trivedi, sudhanshu trivedi, तीस सेकेंड।
अच्छा अब चलिए, उस जमाने के तो वीडियो नहीं अवेलेबल हैं राजकुमार भाटी जी। अरे मुलायम सिंह जी ने यह बोला मैंने 16 हिंदू मरवा दिए थे, अगर 40 भी मर जाते तो कम नहीं था। 2017 में बोला है भाई, इसमें भी कोई संदेह है क्या?
आपने बहत्तर हिंदू, आपकी सरकार ने, BJP की सरकार ने, BJP की सरकार ने बहत्तर हिंदुओं को राजस्थान में गोलियों से भून दिया था।
बड़ी सामंजस्य की भाषा है, बड़ी मर्यादित भाषा है। बोलिए।
BJP की सरकार ने राजस्थान में बहत्तर हिंदुओं को गोलियों से भून दिया था।
अरे भाई मैं तो कह रहा हूं, उन्होंने कहा मैंने 16 हिंदू मरवा दिए थे, मरवा दिए शब्द कहा, और 40 भी मर जाते तो कम नहीं था।
किस मुंह से बात करते हो आप सोलह की? आपको सोलह का दर्द है, बहत्तर का दर्द नहीं है।
अब बताइए, आपने कहा कि सुनिए, आपके नेता स्वर्गीय मुलायम सिंह यादव जी ने कहा सिमी एक सांस्कृतिक संगठन है जो आतंकवादी संगठन सिद्ध हुआ कोर्ट के द्वारा।
BJP की सरकार ने बहत्तर हिंदुओं को राजस्थान में गोलियों से भूना था, शांतिपूर्ण आंदोलन कर रहे थे।
बोलिए, ये बड़ी मर्यादित भाषा थी, इसलिए वो मत समझाइए मान्यवर, सबको पता है। अब छोड़िए, उस विषय में जाएंगे तो 2007 में उत्तर प्रदेश में अदालतों में धमाके करने वालों से आतंकवाद के केस विड्रॉ करने का काम अखिलेश जी की सरकार ने कहा, अब कह दिए ये भी नहीं था। इसलिए ऐसा मत करिए, आपके पूरे कारनामे भरे पड़े हैं कि आपने
देखिए सुधांशु, उनकी, उनका,
अरे आप तो
क्या किया है।
उनका कहना है, ए,
अब हम इस बात के
बलात्कारियों को छोड़ रहे हैं, उन्हें
ए, ए, एक सेकंड, एक एक
ऊपर,
माला पहना रहे हैं, उनके पैर छू रहे हैं।
करके, ए, राजकुमार भाटी ने कुछ बड़े विषय उठाए।
आप आप हत्यारों को, बलात्कारियों को छोड़कर उनको माला पहना रहे हैं।
सुधांशु, इस पर आपका जवाब बड़ा जरूरी है। एक सेकंड, तीस तीस सेकंड में, तीस तीस सेकंड में मैं आप लोगों की राय लूंगा। sudhanshu trivedi, तीस सेकंड आपके पास है, तीस सेकंड राजकुमार भाटी आपको मिलेंगे। मैं क्विकली करता हूं। मैं शुभराष्ट्र और राधिका खेड़ा, आप दोनों हाथ खड़ा कर रही हूं, मैं आप दोनों के पास आऊंगा। मेरा निवेदन है, थोड़ी देर के लिए मौका दीजिए। sudhanshu trivedi, इन्होंने बोला अर्बन नक्सल गाली है, गैंग गाली है, टूटी चोर गाली है, इसीलिए जीबी रोड, सोनागाछी जैसे शब्दों का इस्तेमाल हो रहा है।
और चौकीदार, अरे मैं तो दर्शकों से कहता हूं ना मेरी बात मानिए ना भाटी जी की, जाके ट्विटर पे चेक करिए इनकी पार्टी की मीडिया सेल कितने घटिया घटिया शब्दों को, जो मुझे लगता है कि C grade, D grade, third grade, fourth grade क्या कहा जाए, उस लेवल के शब्दों का प्रयोग करती है। मगर अमीश जी, मैं इस अवसर का उपयोग एक तूतू मोहम्मद से अलावा एक फैक्ट देना चाहता हूं। आज 20 दिसंबर है, congress की प्रवक्ता का जवाब देना चाहता हूं। कल 19 दिसंबर था, अशफाक उल्ला खां और राम प्रसाद बिस्मिल जी को फांसी देने का दिन काकोरी केस में। और याद करिए, काकोरी केस में अंग्रेजों का वकील कौन था? ब्रिटिश सरकार का वकील था congress का नेता जगत नारायण मुल्ला।
यस,
यह congress के नेता थे जो ब्रिटिश सरकार से क्रांतिकारियों की फांसी के लिए खड़े हुए थे और ये स्वतंत्रता का आंदोलन लड़ रहे थे। चूंकि मुझे याद आया कि आज 20 दिसंबर है तो कल मैंने याद दिलाया, इसलिए ये पूरी तरह एक्सपोज हो जाते हैं कौन किस ईमानदारी से लड़ रहा था और कौन किसका क्या बना हुआ था।
ठीक है, ओके, राधि, राधिका खेड़ा, राधिका खेड़ा, राध, जी जी जी, राधिका खेड़ा, राधिका खेड़ा,
आप, आप कह तो ये रहे थे कि तीस सेकंड राजकुमार भाटी को भी देंगे, तीस
जी, आ, मैं एक एक करके
ओके, ए, एक सेकंड, राधिका
सेकंड में आपने इनका
सारे जवाब दे
खेड़ा से सवाल पूछ
तीन मिनट का
देती हूँ।
लिया। एक सेकंड, राधिका खेड़ा, राजकुमार भाटी पहले बोल ले।
भाषण करा दिया। ये भेदभाव डिबेट में नहीं होना चाहिए।
ओके राजकुमार भाटी, आप अपनी बात को रख लीजिए। राधिका जी तीस सेकंड इंतजार कर लीजिए, बोलिए राजकुमार भाटी।
नहीं, मुझे तो sudhanshu trivedi इस बात का जवाब दे दें, वो congress को बार बार निशाने पे ले रहे हैं कि जगत नारायण मुल्ला ने मुकदमे लड़े, उन्होंने लड़े, आरएसएस का एक भी आदमी आजादी की लड़ाई में शामिल क्यों नहीं था? और जो ये जो कहा गया है, मैं मैं उसका बचाव नहीं कर रहा, लेकिन ये आमतौर पर प्रयोग किया जाता है कि हमारे लोगों ने तो कुर्बानी दी है, आपके परिवार का तो कुत्ता भी नहीं मरा। ये किसी व्यक्ति को कुत्ता नहीं कह रहे थे। मैं congress का प्रवक्ता नहीं हूं, मुझे बचाव नहीं करना चाहिए, राधिका जी करेंगे, लेकिन आप बेवजह आप उसे तूल दे के कहेंगे किसी को कुत्ता कह दिया, क्या किसी के लिए कुत्ता कहा है? और मीडिया सेल जो जवाब दे रही है ट्विटर पे, मीडिया सेल तब जवाब दे रही है जब वो अपशब्द प्रयोग कर रहे हैं।
लटके और झटके भी सामान्य तौर पे बॉली दिया जाता होगा। नहीं, अपशब्द नहीं नहीं, इसके अंदर मतलब मतलब अब लुटियंस गैंग अपशब्द है, मतलब लुटियंस गैंग अपशब्द है, अर्बन नक्सल अपशब्द है।
इनके प्रवक्ता अपशब्दों का प्रयोग करते हैं तो मीडिया सेल उसका जवाब दे रही है उन्हीं की भाषा में।
अर्बन नक्सल पे तो किताब लिखी हुई है विवेक अग्निहोत्री ने, पढ़ लीजिए।
ये अपशब्द नहीं है, गैंग कहना,
और सुनिए, देखिए,
अर्बन नक्सल, अर्बन नक्सल अपशब्द
राजनीतिक लोगों को गैंग कहना,
लुटियंस गैंग अपशब्द है,
कैसे हो सकता है?
टुकड़े टुकड़े गैंग कहना, ये आप अपशब्द नहीं है।
जो नारा लगाते भारत तेरे टुकड़े होंगे वो अपशब्द नहीं है।
अरे जो कहेगा भारत तेरे टुकड़े होंगे,
और सोना गाछी और जीबी रोड नॉर्मल है।
किताब भी किसने लिखी है? विवेक अग्निहोत्री ने।
नहीं नहीं, भारत तेरे टुकड़े होंगे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह, जो व्यक्ति बोलेगा उस गैंग को तो टुकड़े टुकड़े गैंग ही कहा जाएगा जी। कन्हैया कन्हैया कुमार जो congress पार्टी का बड़ा नेता हो गया है, स्टार नेता हो गया है, उसको क्या कहेंगे आप?
वो आज तक सिद्ध नहीं हो पाया। आप हर राजनीतिक पार्टी को टुकड़े टुकड़े गैंग कहते हैं। आप किसानों को भी टुकड़े टुकड़े गैंग कह रहे थे जो किसान आंदोलन कर रहे थे, उन्हें भी आतंकवादी बता रहे थे।
सर सर ये मैं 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 व्यूअर्स आपको बताता हूं, ये 2024 का चुनाव जो है उससे पहले ये सब कुछ होगा और ये दो विचारधाराओं की जंग अब नहीं सिर्फ बची है, ये जंग, ये
किसानों को क्या क्या कह के अपमानित नहीं किया BJP के लोगों ने।
अमीश जी टाइम दे दीजिए।
लड़ाई और बड़ी हो गई है। ये लड़ाई सिर्फ मोदी बनाम विपक्ष की नहीं है, या मोदी बनाम rahul gandhi की नहीं है, या मोदी बनाम केजरीवाल की नहीं है, या मोदी बनाम अखिलेश की नहीं है, या मोदी बनाम स्टालिन की नहीं है। ये लड़ाई अब हो चुकी है उससे भी बहुत ज्यादा बड़ी, और वो इतनी बड़ी हो गई है कि उसके अंदर देश हित पीछे छूटता जा रहा है। इसीलिए मैं कहता हूं कि अब ये लड़ाई उनकी है जो देश, जो देश के साथ भी खड़े हैं, और ये लड़ाई उनकी भी है जो देश से प्यार भी करते हैं, इसलिए महत्वपूर्ण है। sudhanshu trivedi, आप कुछ कहना चाह रहे थे? 20 सेकंड, 20 सेकंड सुधांशु जी, एक सेकंड, पहले, पहले राधिका जी कुछ कहना चाह रही है। राधिका जी।
सबसे पहली बात एक एक करके मैं जवाब दे देती हूँ। अभी आपने कहा भारत तेरे टुकड़े होंगे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। मैं आपके शो पे कहती हूँ जिस जिसने ये कहा है उनको आजीवन जेल में बंद कर देना चाहिए और बिल्कुल करना चाहिए। और हार्दिक पटेल जैसे लोग जो बड़े बड़े नेता बन गए ना सुधांशु जी की पार्टी के ब्रांड एम्बेसडर बन के घूम रहे थे गुजरात में, उनके भी बताइए क्या क्या केस है और अब क्या क्या केसों से वो बाइज्जत बरी होंगे क्योंकि वो आपकी पार्टी में शामिल हो गए हैं।
जी जी जी।
तो इसीलिए मैं फिर कहूँगी जिसने भी भारत माता का अपमान किया उसको जेल में डालिए, छोड़िएगा बिल्कुल नहीं। उम्मीद करती हूँ ऐसा करेंगे। और सुभाषा जी यहाँ पे कह रही थी हम माँ बाप की संस्कृति से आती है congress, बिल्कुल आते हैं जी। हम क्या अमीश जी भी माँ बाप की संस्कृति से आते हैं और यहाँ पे बैठे sudhanshu trivedi जी भी और भाटी साहब भी। आप कौन सी संस्कृति से आती है मैं नहीं जानती, मैं उसी संस्कृति से आती हूँ सुभाषा जी जहाँ पे माँ को भगवान का और पिता को भी भगवान का दर्जा दिया जाता है, क्योंकि जो माँ बाप हमारे लिए करते हैं वो वही करते हैं जो भगवान कर सकते हैं। मुझे नहीं पता आप कैसे आते हैं। फिर आपने बोला कि आप उस परिवार की बहू हैं जो वहां से आए हुए हैं, बाहर से, है ना।
माता पिता पे किसी ने सवाल नहीं उठाया।
मैं तो भाई उन परिवार की बेटी हूं जिसमें स्वतंत्रता सेनानी है और जो लोग जेल भी गए, जिन्होंने यूनियन जैक को सलाम करने से मना कर दिया, राउलट के एक्ट के खिलाफ काम किया और आठ साल मेरे परदादा परनाना जेल रह के आए और मेरे घर में ताम्रपत्र भी है।
ठीक है, ठीक है, सुधांशु, सुधांशु का जवाब, सुधांशु का जवाब।
तो मैं भी बता देती हूँ इसमें क्या हुआ, लेकिन मुझे ये बात बताई नहीं, ठीक है ठीक है, नहीं मैं सुन रही थी, मेरे को ये बात का जवाब देने दीजिए।
जी जी सुधा, मैं शुभराष्ट्र आपको मौका दे रहा हूं, शुभराष्ट्र मैं आपको मौका दूंगा, सुधांशु पहले आप बोलिए।
और आप यहाँ पे जब
सुधांशु जी जी सुधांशु तीस सेकेंड, सुधांशु
हाँ बस थी। अभी देखिए इन्होंने एक राधिका जी के मुंह से निकल गया, यूनियन जैक को सलाम नहीं किया। ये 1937 की प्रोविंशियल असेंबलीज में congress ने प्रदेश में सरकार बनाई थी, तब तो तिरंगा नहीं था, किस झंडे के नीचे शपथ ली थी? 2 सितंबर 1946 को नेहरू जी ने अंतरिम सरकार की कमान संभाली थी, जब लॉर्ड वेवेल ने उनको शपथ दिलाई थी, तो किस झंडे के नीचे शपथ ली थी,
बताइए राधिका जी,
सुधांशु जी,
किसके प्रति निष्ठा की शपथ ली थी?
यूनियन जैक के झंडे के नीचे।
तब तो ना संविधान था ना तिरंगा था। लड़ रहे यूनियन जैक के नीचे क्वीन की निष्ठा की शपथ ली थी और फिर कहते हैं उन्हीं को आजादी का श्रेय है।
अब मैं जवाब दे दूं इसका?
बस एक लाइन कह देना चाहता हूं, सुनिए अमित जी, एक लाइन,
मैं जवाब दे दूं?
जी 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 सुधांशु बोलिए।
इन जिन्होंने आजादी की लड़ाई नहीं लड़ी ढंग से, उन्हीं को सारा श्रेय मिल गया कि नौरंगिए सियासते दौरा तो देखिए कि मंजिल मिली उन्हीं को जो शरीके सफर न थे।
ओके राधिका, राधिका खेड़ा, राधिका खेड़ा,
देखिए सुधांशु जी, मैं हमेशा से कहती हूँ कि आपकी नॉलेज बहुत अच्छी है और आप बहुत ज्ञान की बात करते हैं, व्हाट्सएप फैक्ट्री से नहीं चलते। आप मुझे बताइए, जब देश आजाद हो रहा था तो पहले तो यूनियन जैक का ही झंडा लगेगा ना? क्या तरीका होता है? क्या एकदम से जो होता है पावर ट्रांसफर हुई उसका प्रोसेस था, तरीका था?
तो मान लिया ना आपने, यूनियन जैक के झंडे के नीचे ले रहे थे शपथ,
आप आके कुछ भी कहेंगे, जो भी प्रोसेस, नहीं नहीं हंसने की बात नहीं है अमीश जी, आपने तो ऐसे ही कह दिया था, आपने तो मेरा बयान भी गलत बता दिया था, मैंने टैग करके चला दिया है।
सुधांशु ने फंसा दिया आपको। बयान आपका गलत है, आप टैग करें या कुछ करें, 2002 के दंगों के बाद नरेंद्र मोदी ने नहीं ऐसा बोला था।
मैं बहुत ही ज्यादा जिम्मेदारी से बात करती हूँ और सुधांशु जी भी करते हैं। पूरा प्रोसेस बताइए कैसे ट्रांसफर ऑफ पावर हुआ था। अब आप बताइए पूरा प्रोसेस ट्रांसफर ऑफ पावर कैसे हुआ था, कैसे आजादी मिली, कैसे हमारा तिरंगा पहली बार लहराया गया, क्या स्पीच हुई।
ठीक मैडम, मैं अगर पूरा प्रोसेस बताऊंगा, मैं अगर पूरा प्रोसेस बताऊंगा तो बड़ा वक्त निकल जाएगा।
जो आप ये आधा अधूरा ज्ञान दे रहे हैं ना, हर बार डिबेट में सुधांशु जी आके ये बोल देते हैं कि हमने यूनियन जैक के नीचे अपना वो लिया, आप बीच में बोलते रहिए।
मुझे तो वो भी प्रोसेस पता है कि जब इस देश की, जब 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 तीन नेताओं ने मिलकर, दो, दो नेताओं ने और एक अंग्रेज शासक ने मिलकर, मैं मैडम अगर बताऊंगा तो पूरा बताऊंगा, जब दो देश के इस नेताओं ने मिलकर और एक, एक, एक अंग्रेज शासक ने मिलकर शिमला के अंदर लकीर खींच दी थी भारत और पाकिस्तान के बीच में।
चलिए ठीक है, मैं माइक हटा देती हूँ क्योंकि आपने मुझे बोलने नहीं देना। आप कंटिन्यूसली
अगर मैं बताऊंगा तो उस पर भी बहुत दूर की बात बताऊंगा जो शायद आपको पता नहीं होगी। इसलिए महत्वपूर्ण है जानना कि क्या था और कौन था। और एक और फैक्ट है, पंडित नेहरू भी लंदन से पढ़ के आए थे, मोहम्मद अली जिन्ना भी लंदन से पढ़ के आए थे। पंडित नेहरू के लिए कहा जाता था कि जब, क्योंकि वो बैरिस्टर थे और मतलब वकील थे बड़े, और आ, आ, यही बात आप कह सकते हैं जिन्ना साहब के, जिन्ना मोहम्मद अली जिन्ना के लिए भी कि वो भी बड़े बैरिस्टर थे और दोनों विदेश से पढ़ के आए थे। अब इसके आगे कभी और मौका मिलेगा तो बड़ा बताऊंगा मैं आपको। शुभराष्ट्रा, आपको, आप व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से पढ़ती है या नहीं पढ़ती, और latke jhatke देकर चली जाती है, ये सामान्य बात है, इस पर इतना व्याकुल होने वाली क्या बात है?
और अर्बन नक्सल गाली है।
आमिष जी, ये पता नहीं किसके लिए, जी पता नहीं किसके लिए कहा जाता है कि कौन व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी का प्रोडक्ट है। सवाल उठा दिया जाता है कि अरे लिखा किसने, विवेक अग्निहोत्री ने लिखा, और गिगल किया जाता है। जो मैं खुद एक पब्लिश्ड ऑथर हूं, तो मैं इन लोगों का क्या, इन लोगों को क्या जवाब देना चाहिए? जी, जितने भी तथ्यात्मक चीजें कही गई, गलत चीजें कही गई, उसका खंडन आपके शो पर ही हुआ। ये तो मैं व्यूअर्स पे छोड़ती हूँ कि व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी का प्रोडक्ट कौन है और किसने पीयर रिव्यूड आर्टिकल्स लिखे हैं। ये बात तो दर्शकों के बीच की है। दूसरी चीज मैं बार बार कह रही हूँ, सिर्फ स्मृति जी पे ही नहीं, किसी भी महिला ने अगर congress पार्टी के अंदर भी अगर आवाज उठाई है, तारकेश्वरी सिन्हा जी इंदिरा गांधी की समकक्ष थी, मेरे ही क्षेत्र नालंदा से आती थी।
खुद गाली गलौज कैमरा में पाई गई, आपको क्या आपत्ति होगी किसी भी शब्द से? इन्हीं का वीडियो था ना वो गाली देता हुआ, इनको क्या आपत्ति होगी किसी भी शब्द से?
एक second, LSE L London school
तो स्वयं ऐसी शब्दावली use करती
madam madam क्यों पर्सनल बात हम कर रहे हैं?
of economics से पढ़ने वाली तारकेश्वरी सिन्हा जी, क्यों बात?
इनका गाली वाला वीडियो था।
हाँ राधिका जी, मेरा गाली वाला वीडियो था, मैं आप लोगों की तरह भागूंगी नहीं, सार्वजनिक माफी मांगी है उसके लिए। और कितनी गंदी गंदी गालियां आपके पार्टी के लोगों ने दी है मुझे।
भाग भी नहीं सकती, कैसे भागेगी? वो तो वीडियो रिकॉर्ड है, वो तो हमारी व्हाट्सएप कंपनी पे रही है, वो तो ऑन रिकॉर्ड वीडियो है।
मैं राजकुमार भाटी जी को ही बताऊं, उदयवीर सिंह इनके एमएलए हैं, उदयवीर सिंह, मैं इक्कीस, इक्कीस, इक्कीस दिसंबर 2018 को उदयवीर सिंह, जिनका वेरीफाइड हैंडल है, जो समाजवादी पार्टी के मीडिया पैनलिस्ट हैं, उन्होंने मेरे लिए जिस भाषा का प्रयोग किया, प्रीति चौबे ने मेरे लिए जिस भाषा का
अब चुप गई आप तो अपनी बात, आप तो खुद गाली देती है, तो आप किसी पे क्या सवाल उठाती है? जो खुद शीशे के घर में रहते हैं वो दूसरे के घर पे पत्थर क्यों मार रहे हैं? किसी और ने तो गाली दी नहीं, आपके जैसा अपशब्द तो इस्तेमाल नहीं किया किसी ने।
एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, एक एक करके,
प्रयोग किया, सब पार्टी, ये सब ऑफिशियल
भाषा का
एक एक करके।
स्पोक्स पर्सन है।
प्रयोग किया था।
राधिका जी इतना तिलमिला क्यों रही है आप? आपके टर्न में मैं नहीं बोली थी, दस सेकंड सुनने का साहस रखिए, सुनने का साहस रखिए ना।
मैं तिल मिला रही हूँ, मुझे तो आप पे तरस आ रहा है क्योंकि आप ये मानती है कि हम लोग माँ बाप की संस्कृति से नहीं आते, आप तो गाली की संस्कृति से आती है, वो आपने साबित कर दिया।
ये तो ऑफिशियल लोग हैं जिन्होंने मुझे गालियां दी, गंदी गंदी, मैं बता भी नहीं सकती। रोहित यादव, मुकेश यादव, ये नाम मैं प्रामाणिक रूप से कह रही हूं।
मेरे को तो आप पे तरस आ रहा है अब, जो कह रही है कि माता पिता की संस्कृति से नहीं आते।
और बात है जहां तक गाली वाले वीडियो की, मत आइए मेरे साथ डिबेट में। आपकी शुचिता अगर आहत होती हो तो मेरे साथ आप लोग डिबेट में मत बैठिए ना।
कमाल है, आप कौन सी संस्कृति से आती हैं? यही सवाल किया था ना आपने। आपको बड़ी आपत्ति थी कि हम माता पिता की संस्कृति से
मैंने तो आपके कितने प्रवक्ताओं का बहिष्कार
एक एक करके, एक एक
आते हैं, यही
किया है, आप भी बताइए।
करके, एक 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 करके, एक एक
सवाल है ना आपने मेरे लिए।
मैंने बहिष्कार किया और
करके।
माता पिता की संस्कृति से आते हैं, उससे आपको आपत्ति
मैंने मैंने आमिष जी इनका फीडर डाउन
देख
थी, माँ और
कीजिए क्योंकि ये बोलने
देख
पिता से।
नहीं दे रही, मुझे समझ भी
देखिए मैं ए, अच्छा
माँ और पिता
नहीं आ रहा
एक
है तभी हम
मेरी
एक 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 करके, ए,
हैं,
बात जनता तक पहुंच रही है या नहीं, इसलिए आपको फीडर डाउन करना पड़ेगा, इनका फीडर डाउन करना पड़ेगा।
राधिका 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 राधिका, एक एक करके, एक एक करके। शुभराष्ट्रा आप पहले तीस सेकंड बोल लीजिए, फिर राधिका जी के तीस सेकंड। ओके शुभराष्ट्रा आपके तीस सेकंड।
मुझे तो ये भी नहीं पता कि मेरी आवाज लोगों तक पहुंच रही है या नहीं।
ओके ओके, नहीं नहीं, I will maintain it. Shubhrashtra आप अपनी तीस सेकंड में बात रख लीजिए, देन राधिका खेड़ा, फिर राजकुमार भाटी, बोलिए।
जी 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 आमिष जी, मैंने सार्वजनिक तौर पर congress पार्टी के कितने ही बदतमीज प्रवक्ताओं का बहिष्कार किया है। मैं विनम्र निवेदन करना चाहती हूं, जिन लोगों को मेरे साथ डिबेट में बैठकर उनकी शुचिता आहत होती हो, वो मेरे साथ डिबेट में ना आए, क्योंकि मुझे इनको लेजिटिमाइज करने की कोई इच्छा नहीं है। उदयवीर सिंह, प्रीति चौबे जैसे वेरीफाइड ऑफिशियल हैंडल्स जो मीडिया पैनलिस्ट है समाजवादी पार्टी के, congress पार्टी के तमाम नेता, मैं आपको स्क्रीनशॉट शेयर कर दूंगी राधिका जी और आपको टैग करके बता दूंगी। इन लोगों ने इतनी गंदी गंदी गालियां दी, मुझे एक बार स्लिप ऑफ टंग हो गया मुझसे, उसके लिए मैंने माफी मांग ली, पर आप लोगों ने तो ट्वीट्स तक डिलीट नहीं किए।
आप लोगों ने तो कंप्लेन करने के बाद भी ट्वीट डिलीट नहीं किया। और एक चीज मैं अंतिम बात बोलूंगी आमिष जी, मैं एक आम नागरिक हूं, मैं नेता नहीं हूं, मुझसे गलतियां होती
ठीक ठीक।
थोड़ा मोदी जी को भी प्रेरित करिए अपने बयानों के लिए, माफी मांग ले इसी तरह, इतना इतना बुलंदी अपनी भी जबान में दिखाए।
हैं और मैं गलतियां डंके की चोट पे कहती हूं कि गलती की, माफी मांगी। इन लोगों को माफी मांगने का सहूर हो, शूर हो तो ये माफी मांगे, नहीं
वेरी गुड,
ओके अच्छा ठीक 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 है ठीक है ठीक है, मुझे लगता नहीं है कि सुराष्ट्र पर यह चर्चा है।
होगा मैं इन, मैं इन लोगों की धमकियों से डरने वाली नहीं हूं। इनको मुझसे दिक्कत होती है ये बताएं, क्योंकि
एक सेकंड, ओके, राधिका राधिका खेड़ा राधिका खेड़ा, smriti irani अमेठी में आती हैं और latke jhatke देकर चली जाती हैं। आपको सामान्य भाषा लग रही है ये? ये अलाउड है congress में भाषा?
I appreciate आपने माफी मांगी, I appreciate सुब्रस्ता आपने माफी मांगी और आपने इतनी हिम्मत दिखाई। थोड़ा मोदी जी को भी प्रेरित करिए, इतने जो बयान दिए उन्होंने congress की विधवा, पचास करोड़ की गर्लफ्रेंड, उस पर भी माफी मांगे, बहुत अच्छा लगेगा।
मेरा सवाल, मेरा स्मृति ईरानी पे सवाल है, आप सवाल पलट रही हैं।
आप महिला होकर आवाज
राधिका खेड़ा, एक सेकंड, एक second, all audio down, all audio,
उठाकर आप लोगों से, आप लोगों से दब जाऊंगी, पर
स्मृति जी के ऊपर बात। अब स्मृति जी
एक सेकंड, सुब्रास्टा का भी ऑडियो डाउन करिए
ऐसा नहीं होने वाला।
तो तारीफ,
अभी। नहीं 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 नहीं, मेरा राधिका खेड़ा, आपको मेरी आवाज मिल रही है? राधिका खेड़ा, राधिका जी, राधिका जी आपको मेरी आवाज मिल रही है?
तो तारीफ करी है जी, जी मिल रही है
राधिका जी, मेरा सवाल है, smriti irani अमेठी में आती हैं और latke jhatke देकर चली जाती हैं, latke jhatke देकर चली जाती हैं, सामान्य बात है?
जी जी जी। देखिए, उन्होंने किस भाषा का इस्तेमाल किया नहीं करनी चाहिए थी। और मैं मानती हूँ स्मृति जी इतनी सशक्त महिला है, वो ईंट का जवाब पत्थर से देंगी, बिल्कुल मानती हूँ, उनके लिए सब आके खड़े हो गए।
ajay rai को पार्टी से बाहर करेंगे आप लोग?
लेकिन अमीश जी एक बात, एक अमीश जी मुझे ना एक बात बहुत दुख देती है, सुनिएगा सुनिएगा, दस सेकंड दीजिए मुझे, मेरी बात कंप्लीट करने दीजिए, बोलने देंगे तभी तो जवाब दूंगी, दस सेकंड तो दीजिए।
एक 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 महिला नेत्री के लिए उन्होंने कहा है कि वो latke jhatke देकर चली जाती है, बाहर करेंगे आप उन्हें? बोलिए बोलिए। जी जी, तीस सेकंड।
पर मेरा दिल ना बहुत दुखता है जब इनकी अपने पे आती है, बार के ऊपर इनके सवाल आते हैं, ये एकदम गुस्से में और रोष में आ जाती है और पूरा पार्टी इनकी सब के लिए खड़ी हो जाती है। लेकिन जब महिला बाल विकास मंत्री होने के नाते चाहे उन्नाव हो, हाथरस हो, अंकिता का मर्डर हो या दिल्ली में जो श्रद्धा का मर्डर कांड था, क्योंकि दिल्ली पुलिस भी इनके अंडर आती है, तब देश के महिला बाल विकास मंत्री चुप्पी साध लेती है।
ठीक है जी
अपने पे आती है तो बहुत आक्रोश और गुस्सा आता है। क्यों नहीं बोलती इन लड़कियों के लिए, क्यों नहीं उन्नाव हाथरस, वहां से तो वो एमपी है जी उत्तर प्रदेश से, वहां की बेटी।
जी जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम लोगों का जुड़ने के लिए, इस चर्चा में जुड़ने के लिए हमारे साथ। फिलहाल आर पार को यहीं समाप्त करते हैं, लेकिन भाषा की शुचिता ऐसी है, यहां पर जो शब्द मैंने कई बोले जिसमें कई सारे ऐसे शब्द थे, मुझे वाकई बहुत अफसोसजनक लग रहा था, लेकिन नेता ये शब्द सामान्य तौर पर अब बोलने लगे हैं। अफसोस की बात यह है हमारी सोसाइटी के लिए, हमारे समाज के लिए। लेकिन 2024 से पहले ये भाषा और टेढ़ी होगी, और खराब होगी, और गंदी होगी, क्योंकि ये लड़ाई भी अब और भीषण होगी, यानी पॉलिटिकल लड़ाई। देश नहीं झुकने देंगे आप।